निश्चित मार्ग चुनो शौर्ट हिंदी इंस्पिरेशनल स्टोरी सफलता ना मिलने का कारण निश्चित मार्ग ना चुनना होता है कई बार ऐसा होता है कि हम मेहन तो करते हैं पर फिर भी हमें सफलता नहीं मिलती है ये कहानी निश्चित मार्क चुनो भी उसी के बारे में है एक लड़के ने एक दिन एक बहुत ही धनवान व्यक्ति को देख कर धनवान बनने का निश्चे लिया अब उस लड़के का सिर्फ एक ही लक्ष था कि उसे पैसे कमाने है और धनवान बनना है वो लड़का कई दिनों तक मेहन करता रहा और धन कमाने के पीछे भागता रहा उसने अपनी मेहन से बहुत सारा पैसा कमा किया उसी बिच उस लड़के की मुलाकात एक संगीतग्य से हो गई और अगले ही दिन वो लड़का धन कमाना छोड़ देता है और संगीत सीखना शुरू कर देता है वो लड़का अभी अच्छे से संगीत सीखा भी नहीं था कि उसकी मुलाकात एक विद्वान से होती है विद्वान के चेहरे पे चमक देखकर वो लड़का आश्चरयचकित हो जाता है अब उस लड़के को विद्वान बनने की इच्छा हो रही थी उस लड़के ने तुरंट टै कर लिया कि अब तो मुझे विद्वान ही बनना है अभी तो वो ठीक से संगीत सीखा भी नहीं था कि उसने संगीत सीखना छोड़ दिया और अक्षर ज्यान लेना शुरू कर दिया इसी तरह उस लड़के की काफी उम्र बीद गई न वो लड़का धनी बन पाया, नहीं संगीत अग्य और नहीं विद्वान बन पाया अंत में उस लड़के वो बहुत दोख होता है एक दिन उसकी मुलाकात एक महात्मा से होती है उस लड़के ने महात्मा को अपने दोख का कारण बताया महात्मा ने बड़ी शांती से उसकी परेशानी सुनी और वो मुस्कुरा के बोले बेटा ये दुनिया बड़ी रंगीन है, तुम जहां भी जाओगे तुम्हें वहाँ पर कोई ना कोई आकर्शन दिखाए देगा। तुम सिर्फ एक ही निश्चय कर लो और फिर अपनी सारी जिन्दगी उसी पर अमल करते रहो तो तुम्हें सफलता जरूर मिलेगी। अगर तुमने निश्चित मारग नहीं चुना तो तुम इस दुनिया के जहमेलों में यूँई घूंगते रहोगे। क्योंकि बार बार मारग बदलते रहने से किसी भी मारग में सफलता नहीं मिलती है। इस दुन्या में हमें आकर्शित करने के लिए बहुत सारी चीजे होती है किंटो उन सब में से हमें हमारी टालेंट किस चीज में है और हमें क्या करना अच्छा लगता है उस चीज को ध्यान में रखके आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि निश्चित मार्ग ना चुनके और बार-बार मार बदलने से हमें किसी भी मार्ग में सफलता नहीं मिलती है अगर आपको हमारी स्टोरी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेय कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद